गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। दोस्तों सुबह के ना साढ़े सात बज चुके हैं और भाई सुबह का जो मौसम है ना बहुत ही अच्छा होता है, इसलिए सुबह सुबह घूमने के लिए भाई मैं खेत में आया हुआ हूँ। और भाई आज ना थोड़ी सी प्रॉब्लम है मेरे को, हेडेक की प्रॉब्लम है, गले में थोड़ा खराश है, कोल्ड इन्फेक्शन भी है। और दो दिन पहले ना मैं ऑफिस से जब घर आ रहा था तो रास्ते में बारिश आ गई थी, उसके अंदर मैं भीग गया था, जिसके कारण ये प्रॉब्लम मेरे को हुई है। और रात को मेरे को थोड़ा Fever भी आया है, तो Fever आज जिस टाइम मेरे को आया तो मैंने ना डोलो छः सौ पचास मेडिसिन है वो ले ली थी, जिसके बाद अब कुछ बेटर मैं फील कर रहा हूँ। और कल ना मैंने दिन में डॉक्टर से भी बात की थी, हॉस्पिटल में एमओ है, एमओ से मैं मैंने मेरी बात हुई थी, तो उनको मैंने मेरी सिचुएशन बताई थी कि वैसे कोल्ड इन्फेक्शन मेरे को हो गया है। तो उन्होंने ना डोलो छः सौ पचास मेडिसिन के बारे में ही बोला था कि भाई अभी डॉक्टर बाहर गए हुए हैं, नेक्स्ट वीक आएंगे और उस टाइम पर आप एक बार आकर के डॉक्टर से दिखा लेना। तब तक आप डोलो है ना तीन दिन रेगुलर लें दोनों टाइम। अगर आपकी सिचुएशन कंट्रोल हो जाती है तो ठीक है, नेक्स्ट वीक आप आ जाना। अगर ज़्यादा दिक्कत होती है आपको, Fever बार बार आ रहा है, तो फिर भाई आप देर मत करना भाई, हॉस्पिटल आ जाना और यहीं पर आकर के अपना जो है ट्रीटमेंट करवा लेना भाई, जो भी रिपोर्ट है वो करवा लेना। देखिए मैंने आपको पहले ही बताया था कि भाई ये जो मौसम है ना इन्फेक्शन से भरा हुआ है, इस मौसम के अंदर ना किसी ना किसी तरह का इन्फेक्शन हमें लगने का रिस्क बहुत ज़्यादा रहता है। और भाई मैंने ना ये सोच करके मैं ऑफिस से निकला था कि भाई मैं ना पाँच से दस मिनट के अंदर ना घर पहुंच जाऊंगा और जब तक घर पहुंचूंगा ना बारिश नहीं आएगी, लेकिन भाई रास्ते में ही बारिश आ गई और मैं भीग गया था। और वैसे मैं अपनी केयर बहुत अच्छे से कर रहा हूँ भाई, मैंने ना इस मौसम से बचने के लिए ना आप लोगों को भी हिदायतें दी थी और मैं ना पूरी सावधानी रखता हूँ भाई इस मौसम में कहीं ना कहीं देखिए इन्फेक्शन मेरे को ना हो जाए, लेकिन फिर भी ना मेरे को ये कोल्ड इन्फेक्शन है, ये हो गया, रात को जैसे कि Fever भी आया है, तो भाई ये कोई छोटा इन्फेक्शन नहीं है।
और दोस्तो
अगर इसके अंदर थोड़ी बहुत भी हम अगर लापरवाही बरतेंगे ना तो मेरी समस्या ही बढ़ सकती है। तो इसलिए मैंने ना डॉक्टर से बात की है और जैसे ही नेक्स्ट वीक डॉक्टर जैसे बाहर गए हुए हैं तो नेक्स्ट वीक आएंगे, तो मैंने ना फॉलोअप के लिए भी अपना जो है वहाँ पे अपॉइंटमेंट नोट करवा दी है, क्योंकि मैं किसी तरह का कोई रिस्क नहीं लेना चाहता भाई। और जो मेरा एमओ ने जो मेरे को ट्रीटमेंट बताया वो भी मैं अभी रेगुलर ले रहा हूँ।
दोस्तो
तो अगर आप कोई ऐसा उपाय जानते हैं जिसके जिससे कि ये इन्फेक्शन कंट्रोल में हो सकता है, देखिए मेडिसिन का तो कोई भी ट्रीटमेंट आप मेरे को ना बताएं भाई, क्योंकि मेडिसिन का कोई भी ट्रीटमेंट मैं नहीं लूँगा बिना डॉक्टर की राय के। अगर आपके पास कोई ऐसा उपाय है जो किचन से संबंधित है, हमारे किचन के अंदर जो भी मसाले हैं, जो भी एक तरह से जड़ी बूटियाँ मौजूद होती है, अगर इनसे संबंधित कोई अगर ट्रीटमेंट है जो इस Infection को कंट्रोल कर सकता है, जैसे कोल्ड इन्फेक्शन है, गले में थोड़ी दिक्कत है, इसको अगर कंट्रोल कर सकता है तो वो उसके बारे में आप थोड़ा ज़रूर मेरे को बताएं। और हो सकता है कि आपके द्वारा बताया गया जो नुस्खा है वो मेरे को काम आए और मेरे को ना बहुत जल्दी इस Infection से थोड़ी राहत मिले।
मैं।
तो दोस्तों आज मैं ना मेरी सेहत के बारे में आप लोगों को थोड़ा सा बताना चाहता था, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। तो वीडियो से संबंधित जो भी आपके विचार है ना वो ज़रूर मेरे साथ शेयर करें और और जल्द ही सेहत से रिलेटेड जो भी अपडेट होगा ना वो आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा। तो भाई अभी के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। नमस्कार।